बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। बच्चों आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे, मेहनत कर रहे होंगे। बच्चों जो आपने लक्ष्य बनाया है उसको ज़रूर प्राप्त करें आप। बस आप मेहनत से जुटे रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें, रुके नहीं। रुकने का नाम तो आपको लेना ही नहीं है बच्चों। तो बच्चों फिर मैं हाजिर हूँ आपकी 12th Agriculture की एक क्लास लेकर बच्चों, और सब्जेक्ट है आपका CropProduction एंड Horticulture और चैप्टर का नाम है बच्चों व्यावसायिकफ़सलोंकीखेती। नए ब्लूप्रिंट के आधार पर यह चैप्टर आपके एग्जाम में 4 नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें से बच्चों 4 ही ओटी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। कितने ओटी? 4 ही ओटी आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो उसी के आधार पर हमने ये वीडियो आपको तैयार किया है। ठीक है बच्चों, चलिए अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे आपको नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके। चलो बच्चों देर ना करते हुए अब हम इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो बच्चों शुरुआत कर लेते हैं हम। सबसे पहले हम वानस्पतिक नाम पौधों के, उनका कुल और उत्पत्ति स्थानों के बारे में जान लेते हैं। बच्चों लेमन घास, इसका वानस्पतिक नाम है सिम्बोपोगान फ्लेक्सुओसस, कुल है ग्रेमनी। बच्चों ग्रेमनी का दूसरा नाम आपको पता ही है, पोएसी है, और उत्पत्ति स्थान लेमन घास का है भारत। दूसरा है बच्चों सिट्रोनेला घास, ये आपका वानस्पतिक नाम है इसका सिम्बोपोगान बैक्टीरेमेनस। क्या है? बैक्टीरेमेनस। कुल कौन सा है? इसका भी ग्रेमनी है, दूसरा नाम आपको बता ही दिया पोएसी है, उत्पत्ति स्थान इसका भी भारत है। तीसरा है बच्चों खस घास, इसका वानस्पतिक नाम बेटीबेरिया जिजेनिडीस है। क्या है? बेटीबेरिया जिजेनिडीस है, और कुल आपका वही ग्रेमनी और उत्पत्ति स्थान वही आपका भारत। तो बच्चों तीनों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तीनों घासों में बॉटनिकल नेम जरा आपको याद कर लेना। चौथा है बच्चों रतनजोत। रतनजोत का बॉटनिकल नेम जेट्रोफा कर्कस है बच्चों, इसका कुल यूफोरबेसी है और इसका उत्पत्ति स्थान मैक्सिको है। याद रखें आप लोग, रतनजोत के बारे में कई बार पूछा जाता है। जेट्रोफा कर्कस बॉटनिकल नेम, यूफोरबेसी इसका कुल और उत्पत्ति स्थान इसका मैक्सिको बच्चों। पांचवा पॉइंट है पुदीना। पुदीना का वानस्पतिक नाम मेंथा आर्वेंसिस है और पुदीना को इंग्लिश में मेंथा कहते हैं, सब जानते होंगे। तो मेंथा आर्वेंसिस इसका बॉटनिकल नेम है। कुल इसका लेमेसी, कई जगह आपको लेवेटी भी लिखा मिल जाएगा तो कंफ्यूज ना हो, एक ही बात है। उत्पत्ति स्थान चाइना है बच्चों, छठवां है आपका चंदन। चंदन का जो बॉटनिकल नाम है सेंटेलम एल्बम है और कुल है आपका सेंटेलेसी। तो बच्चों, ये वनस्पतिक नाम, कुल एवं उत्पत्ति स्थान, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इनका आप अच्छी प्रकार से देख लें, रट लें, क्योंकि आपको पता है चार ओटी इस चैप्टर से पूछे जा रहे हैं, तो कम से कम आपको दो प्रश्न तो यहीं से ही मिल जाएंगे, ठीक है ना। अब चलते हैं हम आगे की ओर। बच्चों आगे है लेमन घास के बारे में बात कर लेते हैं हम। लेमन घास को चाइना घास, मालाबार घास, कोचीन घास, नींबू घास आदि नामों से जाना जाता है। याद रखना इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है इसलिए बता रहा हूँ। लेमन घास के कई नाम है, उनके नाम जरूर आपको याद होना चाहिए। चाइना घास, मालाबार घास, कोचीन घास और नींबू घास, चार नाम है। क्लियर। चलिए आठवां पॉइंट है बच्चों, कावेरी, प्रगति, सी के पी पच्चीस। तीन जो वैरायटी हैं, कावेरी अलग है, प्रगति अलग है और सी के पी पच्चीस आदि लेमन घास की जातियां हैं। क्या है ये? लेमन घास की प्रमुख जातियां हैं, किस्में हैं। नौ नौवां पॉइंट है बच्चों, लेमन घास की पत्तियों में तेल पाया जाता है या पत्तियों से तेल निकाला जाता है, ये भी हम लोग कह सकते हैं। लेमन घास के किस भाग से तेल निकालते हैं? पत्तियों से तेल निकाला जाता है। ठीक है बच्चों, दसवां पॉइंट है, लेमन घास के तेल का मुख्य अवयव सिट्रल है। बिल्कुल, इसके जो तेल में पाया जाता है मुख्य अवयव है, मुख्य रसायन कह सकते हैं, मुख्य पदार्थ कह सकते हैं, तो उसका नाम क्या है? सिट्रल। क्या है? सिट्रल। कई बच्चे कंफ्यूज आते हैं क्योंकि इससे पहले सिट्रोनेला घास आने वाली है, इससे आगे सॉरी आगे सिट्रोनेला घास आएगी, तो उसका मुख्य अवयव सिट्रल नहीं है, लेमन घास का मुख्य अवयव सिट्रल है। ये याद रखना है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना है आपको। लेमन घास का मुख्य अवयव सिट्रल, ओके, ना कि सिट्रोनेला घास का। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि सिट्रोनेला घास का तो सिट्रल ही होगा, जबकि नहीं होता, सिट्रल होता, ठीक है ना, ये लेमन घास का होता है। चिलोट्रिया, बच्चों कई बार पूछा जा चुका है, चिलोट्रिया लेमन घास का प्रमुख कीट है। पूछा जाता है चिलोट्रिया किसका कीट है, ध्यान रखें लेमन घास का प्रमुख कीट है चिलोट्रिया, ओके। बारहवां पॉइंट है बच्चों, लेमन घास में 70 से 90 प्रतिशत सिट्रल पाया जाता है। लेमन घास में 70 टू 90 परसेंट क्या पाया जाता है? सिट्रल पाया जाता है, जो कि इसका मुख्य अवयव है। तेरहवां पॉइंट है बच्चों, लेमन घास की लाल रंग की तने वाली, कौन सी? लाल जिनका कलर होता है तने का, वाली जाति से उत्तम किस्म का तेल प्राप्त होता है, ठीक है ना, ध्यान रखें लाल रंग की तने वाली जाति से। चलिए बच्चों अब बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट बिंदु की ओर।
नेक्स्ट है चौदहवां बिंदु बच्चों, मंदाकिनी एवं मंजूसा सिट्रोनेला घास की प्रमुख जातियाँ हैं। ये आपकी सिट्रोनेला घास शुरू जाता है यहाँ से कि मंदाकिनी एवं मंजूसा दो आपकी जातियों के नाम है, ये सिट्रोनेला घास की प्रमुख आपकी जातियाँ हैं। ओके, पंद्रह पॉइंट बच्चों, सिट्रोनेला घास की पत्तियों से तेल निकाला जाता है। बिल्कुल, लेमन घास की भी पत्तियों से तेल निकाला जाता है और सिट्रोनेला घास की पत्तियों से भी तेल निकाला जाता है। ठीक है बच्चों, सोलहवां पॉइंट है, सिट्रोनेला घास में जितेन ऑयल पाया जाता है। वैसे इसको जरेन ऑयल भी कहते हैं, याद रखें आप लोग, जितेन ऑयल या जरेन दोनों नाम ही आपके कोई सा भी आपको एग्जाम में मिल जाए तो आप लोग ध्यान रखें, ठीक है ना। सिट्रोनेला घास में जितेन या जरेन ऑयल पाया जाता है। सत्रहवां बिंदु है बच्चों, सिट्रोनेला घास एवं लेमन घास का प्रसारण, दोनों का ही प्रसारण। प्रसारण तो आप अच्छी तरह जानते हैं, इससे पहले मैं आपको चैप्टर में पढ़ा चुका हूँ, पूरा ही प्रसारण पढ़ाया था वहाँ पर। तो इसका प्रसारण स्लिप्स या प्ररोह के द्वारा होता है। स्लिप्स या प्ररोह क्या होते हैं बच्चों, आपने घास तो देखी होगी, दूब घास तो देखी होगी, तो उसमें आपको पता होगा जो उसके तने होते हैं ना, उसको ही हम स्लिप्स या प्ररोह कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो याद रखें स्लिप्स या प्ररोह के द्वारा सिट्रोनेला घास एवं लेमन घास का प्रसारण या प्रवर्धन किया जाता है, मतलब दूसरा पौधा तैयार किया जाता है। उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा होगा। अठारहवां बिंदु है बच्चों, सिट्रोनेला घास की खेती दक्षिण भारत में की जाती है। बिल्कुल, सिट्रोनेला जो घास है इसकी खेती कहाँ पर की जाती है? दक्षिणी भारत, वही आपके कर्नाटक है आपका, जैसे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल आदि राज्यों में सिट्रोनेला घास की खेती आपकी सबसे ज़्यादा की जाती है। उन्नीसवां पॉइंट है बच्चों, रतनजोत। बिल्कुल हम बात करेंगे रतनजोत की, तो रतनजोत में तेल पाया जाता है। सब जानते हैं कि रतनजोत में तेल पाया जाता है और इस तेल का उपयोग बायोडीजल जैव ईंधन के रूप में करते हैं। विशेष याद रखें बच्चों, रतनजोत का बॉटनिकल है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जेट्रोपा कर्कस। रतनजोत को जेट्रोपा के नाम से भी जाना जाता है और इसका उपयोग मोस्टली बायोडीजल, आपको बायोफ्यूल के रूप में, बायो ईंधन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। इसमें जो ऑयल निकलता है ना, इससे हम प्रकाश भी कर सकते हैं और विभिन्न प्रकार के आपके उसमें बायोडीजल के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। याद रहे, इंपॉर्टेंट है, बार बार इसको इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है बच्चों, चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे बीसवें पॉइंट की ओर। बीसवां पॉइंट है बच्चों, रतनजोत का उपयोग जैव ईंधन के अलावा लकवा, कैंसर आदि रोगों में भी किया जाता है। याद रहे, लकवा जैसी बीमारियों में, कैंसर जैसी बीमारियों में भी रतनजोत का जो तेल होता है उसका उपयोग करते हैं। इक्कीसवां बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नाग चंपा। नाग चंपा रतनजोत की एक प्रमुख किस्म है। याद रहे, नाग चंपा रतनजोत की एक वैरायटी है।
बाईसवां बिंदु है बच्चों, रतन जोत को द्रवंती, भद्रवंतिका, जंगली अरंड आदि नामों से जाना जाता है। याद रहे आपको कि रतन जोत के और भी नाम होते हैं, उन नामों का क्या मैंने बताया आपको, जैसे द्रवंती है, भद्रवंतिका, जंगली अरंड आदि नामों से इसको हम लोग जानते हैं। ठीक है बच्चों, तेईसवां बिंदु है रतन जोत के तने से निकले द्रव का उपयोग। जैसे हम रतन जोत में अगर ऐसे कट लगाएं तो उससे एक द्रव निकलता है, उस द्रव का उपयोग हम क्या करते हैं, घाव एवं फोड़ों पर लगाने के लिए किया जाता है। बहुत सारे बच्चे तो इससे वो आपका निकलता है ना, दूध जैसा रहता है, ज़्यादा बाहर तो नहीं रहता, उससे वो आपके फुब्बारे उड़ाए जाते हैं, ऐसे करके मुंह से ऐसे फूक दो तो आपके वो भी उड़ते हैं, है ना। देखा होगा, नाम नहीं याद आ रहा उनको, क्या बुलबुले बोलते हैं, क्या बोलते हैं, है ना। तो वो भी इसी से किया जाता है जनरली। लेकिन इसका जो अपन यहाँ औषधि की बात कर रहे हैं तो घाव एवं फोड़ों पर इसका उपयोग किया जाता है। बच्चों चौबीसवां बिंदु है रतन जोत में विगलन रोग हो जाता है। विगलन जो रोग होता है वो जड़ में होता है, ध्यान रखें। और इस रोग के कारण पौधे की जो जड़ होती है ना वो गल जाती है, बाद में तना भी गल जाता है। और यह रोग आपका फफूंद के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? फंगस के द्वारा यह रोग फैलता है। ठीक है बच्चों, तो 24 बिंदु कंप्लीट हुए। बात करते हैं आगे 25वें आपके पॉइंट की। बच्चों 25वां पॉइंट है आपका के एस वन, के एस टू, सुगंधा, खस घास की जातियाँ। बिल्कुल खस घास की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर कि के एस एक, के एस दो और सुगंधा, ये तीन वैरायटी हैं जो कि खस घास की जाती हैं। बच्चों खस घास की जड़ों से तेल निकाला जाता है, इसको याद रखना। हम वहाँ पर पढ़ रहे थे लेमन घास और सिट्रोनेला घास, तो दोनों की पत्तियों से तेल निकाला जा रहा था, लेकिन यहाँ पर हम खस घास को पढ़ रहे हैं तो खस घास की जड़ों से तेल निकाला जाता है। किस भाग से तेल निकाला जाता है, ध्यान रखें, रूट से तेल निकाला जाता है, जड़ से। ओके, सत्ताईसवां बिंदु है बच्चों, खस घास एक बहुवर्षीय पौधा है। वैसे मेरा यहाँ तक मानना है, मानना नहीं जबकि सही है, कि कोई भी घास हो आपकी सभी घास आपकी बहुवर्षीय होती है। यहाँ पे कोई स्पेशल पॉइंट नहीं है। तो खस घास क्या है, बहुवर्षीय। वैसे सभी घासें आपकी बहुवर्षीय ही होती हैं। ठीक है, अट्ठाईसवां बिंदु है बच्चों, खस घास की जड़ों से इत्र प्राप्त होता है। जानते होंगे ये तो आप लोग, इत्र, इत्र बोले तो सेंट बोलते हैं इसको। जैसे आपने बहुत सारे अग, आ, जैसे अगरबत्ती भी आती है इसकी खस घास से बनी, वहाँ पे लिखा रहता है खस घास। बहुत सारे परफ्यूम जो हैं, सेंट जो हैं, वही आपके किससे बनाए जाते हैं, इस आपकी खस घास से उनको बनाया जाता है। आगे बच्चों, खस घास की बुवाई का समय। तो खस घास का जो बुवाई का समय है वो है जून से जुलाई, यानी ये खरीफ ऋतु में इसको बोया जाता है। और बुवाई का समय आपको याद ही रहता है, कोई भी खरीफ ऋतु की फसल है तो बुवाई का समय उसका जून टू जुलाई ही होता है।
तीसरा पॉइंट है बच्चों, खस घास की जड़ें शरीर की गर्मी जलन को दूर करती हैं। बिल्कुल, अगर बॉडी में जलन एवं गर्मी ज़्यादा है तो खस घास की जड़ें खाने से उसकी जो जलन एवं गर्मी दूर हो जाती है। इकतीसवां पॉइंट है बच्चों, खस घास का प्रसारण भी स्लिप्स या प्ररोहित के द्वारा किया जाता है। याद रखें, तीनों घासों का प्रसारण स्लिप्स या प्ररोहित के द्वारा ही किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको बार बार आपको बता रहा हूँ। चलो बच्चों, बढ़ते हैं हम आगे। शिवालिक एवं हिमालयन, बिल्कुल बच्चों, शिवालिक एवं हिमालयन पुदीना की किस्म है या जातियाँ, बिल्कुल याद रखें, शिवालिक एवं हिमालयन पुदीना की महत्वपूर्ण आपकी जातियाँ हैं। तैंतीसवां बिंदु है बच्चों, विश्व में सबसे अधिक पुदीना भारत में होता है। सब जानते भी होंगे कि सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में पुदीना हमारे यहाँ यानी इंडिया में आपका प्रोडक्शन इसका होता है। चौंतीसवां पॉइंट है बच्चों, पुदीना की पत्तियों से भी तेल निकाला जाता है। बिल्कुल यहाँ पर भी एक पॉइंट मिला है कि पुदीना के भी पत्तियों से तेल निकाला जाता है। पुदीना से पेपरमेंट प्राप्त होता है। बच्चों, पेपरमेंट का उपयोग ज़्यादातर जो होता है ना, विभिन्न प्रकार के सेंट बनाने और वो आपके जैसे कह सकते हैं परफ्यूम बनाने में किया जाता है। लेकिन कई लोग पेपर पेपरमेंट का उपयोग जो है आपका तंबाकू खाने वाले लोग होते हैं, तो पेपरमेंट का उपयोग वहाँ पर भी तंबाकू खाने में भी किया जाता है। पुदीना की खेती सुगंधित तेल के लिए की जाती है। याद रखें, पुदीना की जो खेती है वो सुगंधित तेल के लिए किया जाता है, सुगंध वाला तेल और वो की बाष्पशील तेल प्राप्त किया जाता है। ध्यान रखें, बाष्पशील तैयार तेल आपका इससे प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है आपका चंदन के वृक्षों पर शासन का अधिकार है। सब जानते हैं कि चंदन के जो भी वृक्ष हैं, आपने बॉटनिकल नाम याद रखें, सेंटेलम एल्बम है, कुल इसका सेंटेलेसी है। और चंदन के वृक्षों पर किसका अधिकार होता है? आपकी गवर्नमेंट जो होती है उसका अधिकार होता है। याद रखें, विशेष बहुत ही महत्वपूर्ण है। चंदन आपको पता है, चंदन का टीका लगाया जाता है जनरल, तो वही चंदन की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बच्चों। अड़तीसवां पॉइंट एवं इस चैप्टर का लास्ट पॉइंट है आपका, चीन में पुदीना की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। सबसे ज़्यादा पुदीना का प्रोडक्शन की हम जब बात करते हैं तो बड़े पैमाने, सबसे ज़्यादा तो इंडिया में की जाती है, लेकिन बड़े पैमाने पर आप कह सकते हैं चीन में भी आपकी इसकी खेती की जाती है। ठीक है बच्चों, तो ये अड़तीस पॉइंट मैंने इस चैप्टर में रखे हैं बच्चों, इनसे बाहर नहीं जाएगा। आपने पहले भी वीडियो पढ़ा होगा इस चैप्टर का, पहले जब पढ़ाया था तो उसमें भी मैंने आपको पढ़ाया था, अब भी मैं आपको इस वीडियो में पूरी तरीके से पढ़ा दिया है। बच्चों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और अपने बच्चों को, अपने जो साथी हैं उनको शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपके जो भी भाई बहन हैं उनको ज़रूर शेयर करें, जिससे उनका भी भला हो सके बच्चों।
ठीक है। और मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की जो है ला रहा हूँ, दस अप्रैल तक आपको जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है तीनों चैप्टर से वो मिल जाएंगे। जो कमज़ोर बच्चे हैं उनके लिए वो है वीडियो रहेगा। जो 90 प्लस जाना चाहते हैं तो उनको तो लॉन्ग ही पढ़ना है, शॉर्टकट के चक्कर में ना पढ़ें बिल्कुल भी। वो कहीं भी शॉर्टकट आपको पता है कि बच्चे उसमें क्या हो जाते हैं, गुमराह हो सकते हैं। तो आप लोग शॉर्टकट के चक्कर में बिल्कुल नहीं रहें, आप लॉन्ग ही पढ़ें और लॉन्ग मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। शॉर्टकट लाऊंगा जो बच्चे कमज़ोर हैं सिर्फ उनके लिए, ठीक है ना। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बच्चों नमस्कार।